welcome once again okay so in this lecture we are going to talk about gas pressure pressure and atmospheric pressure ठीक है so last video में हमने देखा था about liquid pressure okay how liquid exerts pressure यह हमने देखा था last lecture में last video में so अभी हम लोग बात करने वाले हैं gas pressure के बारे में ठीक है तो जो भी gas होता है ठीक है so हम बोलते हैं कि gas के अंदर जैसे liquid के अंदर भी pressure लगता है वैसे ही कैसे gas के अंदर भी pressure लगता है अब इसका simple सा example है जब आप कभी भी क्या करते हो balloon सब को पता है ठीक है जब कभी सा लॉजिक है कि जब कभी हम बलून को फुगाते हैं तो वह ऐसे फुग जाता है राइट बट उसमें क्या हुआ जब यहां से हमने क्या किया एर ब्लू किया ठीक है यह प्रेशर इधर लगा इधर लगा इधर लगा इधर लगा इधर लगा जो भी प्रेशर लगा वो बलून के जो भी बोल सकते हो आप surface पे वो कैसे लगा in all directions ठीक है So, gas pressure कैसा है कहाँ पर लगता है तो यह अपने containers के उपर लगता है किसके उपर? containers अगर आप room में बैठे हो तो जो भी gas का जो pressure है वो किस पे लग रहा है wall पे लग रहा है ठीक है और अगर आप simple अपने घर में LPG gas देखा रहेगा आपने ठीक है तो उसके अंदर हम लुग क्या करते है gas को pressurize करते हैं क्या करते है प्रेशर आइस करते हैं जिसके वज़े से जो भी gas pressure है वो किस पर लगता है containers और वह बार-बार containers में क्या करते रहते हैं ठकराते रहते हैं ठीक है तो यह basic से example था कि जो भी gaseous pressure है वो कैसे लगता है in all direction और यह कहां पर pressure exert करते हैं तो वो pressure exert करते हैं अपने containers के उपर किसके उपर containers के उपर ठीक है तो यह था किसके वारे में gas pressure ठीक है अच्छा एक और है जिसको हम लोग बोलते हैं atmospheric pressure ठीक है atmospheric pressure का मतलब क्या है जो भी pressure अपना कौन exert करता है atmosphere exert करता है हर एक object के उपर या फिर हर एक living organism या non-living हर एक चीज़ के उपर ठीक है जो भी अपना atmosphere हमारे उपर क्या करता है pressure exert करता है उसको हम लोग क्या बोलते है atmospheric pressure ठीक है और जो भी air pressure होता है ठीक है कहां पर sea level पर ठीक है तो मैं यह चीज़ लिख दूँगा आप लोग के लिए ठीक है कि air pressure air pressure at sea level air pressure at sea level is equals to one atmosphere ठीक है कितना equal होता है वो one atmosphere ठीक है अच्छा one atmosphere कितना होता है हमको अगर पास्कल में जानना है तो one atmosphere जो भी है यह होता है one zero one multiply by 10 raise to 10 raise to five 10 raise to three pascal इतना होता है ठीक है रइट one atmosphere कितना 101 multiply by 10 raise to three pascal यह pascal दिखा आपको ठीक है यह किसका unit था यह unit था हमारा pressure का हमने बात की थी लास्ट वीडियो में प्रेशर का unit क्या होता है Newton पर मिटर स्क्वेर लेकिन Newton पर मिटर स्क्वेर हम लोग लिखते हैं मैं ही क्या लिखते हैं ठीक है जो भी एर प्रेशर कहां पर सी लेवल पर लगता है ठीक है वो कितना होता है वन एट्मोस्फियर और वन एट्मोस्फियर किसको इक्वल है 101 501 10 race 2 3 ठीक है थीक है सो यह की यह समझ में आ गया है कि चलो वन एक्मोस्फियर यह है दूसरा चीज आम मैंने अच्छा, क्या होगा अगर मैं सी लेवल से और उपर, ऊपर जाूं ठीक है सी लेवल से क्या कर रह다 हूं मैं ऊपर उपर जा वे तरह है अगर हम क्या करें Earth Surface से उपर की तरफ जाए ठीक है to a certain height या फिर height से उपर जाते रहे उपर जाते रहे तो क्या pressure बढ़े गटे गा ठीक है तो उसका answer है pressure decrease होगा क्या होगा कम होते जाएगा जितना हम लोग Earth surface ते उपर जाएंगे उतना pressure भी क्या होगा कम होते जाएगा ठीक है तो यह इसका भी हमको यह दिया है पूरा क्या बोलते हैं इसका भी हमको पेज नमबर 19 पे वह ग्राफ दिया है कि जैसे जैसे कोई चीज कोई भी ऑब्जेक्ट है अगर वह अर्थ सर्फेस के हाइट पर जाते रहेगा उपर के तरफ तो उसके उपर प्रेशर क्या होगा कम लगता है या फिर प्रेशर डिक्रीज होता है ठीक है तो नेक्स्ट लेक्चर मे इनेक्स लेक्चर जो भी होगा उसमें मैं आपको बताने वाला हूँ अबावड बयंट फोर्स ठीक है यह कौन सा फोर्स है और कहा पर municipality को मिलता है एड दूसरा वह डिस्कवर किसни किया था ठीक है वह डिस्कवर किस ने किया था और डिस्कवर हुम लोग ओपने है इस प्र झाल